नमस्कार साथियों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है ABHYAAS AGRI ACADEMY की यूट्यूब चैनल पर। तो स्टार्ट करते हैं हमारी जो लक्ष्य सीरीज है, आज उसका हमारा लेक्चर नंबर फाइव है। ये जो एग्रीकल्चर इंपॉर्टेंट एमसीक्यू सीरीज है, एग्रीकल्चर के सभी एग्जाम्स के लिए, आप जिस भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, मल्टीपल एग्जाम्स के लिए सभी ज़्यादा बहुत इंपॉर्टेंट है। चाहे आप AFO की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप किसी भी स्टेट के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आप सभी से जल्दी से जल्दी जुड़ जाइए, फिर हम स्टार्ट करते हैं। सुनील गुड आफ्टरनून। तो आप जल्दी से जल्दी जुड़ जाइए, फिर हम स्टार्ट करते हैं। चलिए तो स्टार्ट करें। गुड आफ्टरनून, आप सभी के लिए एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन। दोस्तों हमारे एक है ना सफलता टेस्ट सीरीज चलती है, जिसमें डेली मॉक टेस्ट होता है। थर्टी क्वेश्चन का आपको डेली तीस क्वेश्चन दिए जाते हैं सोल्व करने के लिए हिंदी इंग्लिश में, और उसकी फीस इतनी नॉमिनल है मात्र इक्यावन रुपये। ऐसे साल भर आपको चलता रहेगा। तो थर्टी क्वेश्चन हैं, सिक्स मंथ की वैलिडिटी सॉरी है ना। जैसे हमारा यूट्यूब पर सेशन चलता है, हम लाइव एमसीक्यू सोल्व करते हैं, यहाँ पर सभी सब्जेक्ट के मिक्स क्वेश्चन होते हैं। ऐसे ही हमारा एक उड़ान बैच है, जिसके अंदर हम topic wise MCQ video solution करते हैं सभी एग्जाम्स के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, पहला प्रश्न आपके सामने ये है। पहला प्रश्न है, the average force that a bullock can exert, वह औसत बल जो एक बैल के द्वारा लगा सकता, मतलब फोर्स, एक बैल जो है कितना बल लगाता है। जब खेत में काम करता ना एक बैल, तो अपने बॉडी वेट का कितना है ना बल वहां पर फोर्स लगाता है। ये ऐसा एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। चलिए बताइए, जब एक बैल जो होता है, एक बैल जब खेत में काम करता है, ठीक है, खेत में काम करते समय अपने बॉडी वेट का कितना जो है वहां पर फोर्स लगाता है, एग्जर्ट करता है, बताइए कितना करता है एग्जर्ट। एक बैल जो है, the average force that a bullock can exert, ठीक है, वह औसत बल जो एक बैल लगा सकता है, कितना लगाता है, तो उसका करेक्ट आंसर कि अपने बॉडी वेट का, अपना जितना भार होता है उसका एक बटा दस भाग जो है फोर्स वहां पर लगाता है। याद रखना कितना, वन बाई टेंथ, याद रखना कितना करेक्ट आंसर आएगा, one by tenth of their body weight, उसके शरीर के वजन का एक बटा दसवां भाग, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो याद रखना अपने शरीर का एक बटा दसवां भाग जो है यहाँ पर वो लगाता है।
चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। अगला प्रश्न है, ये फैक्ट वाले क्वेश्चन, जैसे थर्मल एफिशिएंसी को डीजल इंजन, डीजल इंजन की थर्मल एफिशिएंसी कितनी होती है बताइए। डीजल इंजन की थर्मल एफिशिएंसी कितनी होती है, कमेंट सेक्शन में बताएँ। डीजल इंजन की थर्मल एफिशिएंसी कितनी होती है, बहुत सरल प्रश्न है ये। एग्जाम में पेट्रोल और डीजल इंजन पूछे जाते हैं, दोनों की डायरेक्ट फैक्ट वाले क्वेश्चन हैं। बताएँ डीजल इंजन की जो है आपको बताना है थर्मल एफिशिएंसी कितनी होती है, बताएं कमेंट सेक्शन में। डीजल इंजन की थर्मल एफिशिएंसी कितनी होगी, डीजल इंजन की जो है तापीय दक्षता अलग है ना कितनी होती है, तो याद रखना कितनी होती है, बत्तीस से लेकर अड़तीस भी है, बिल्कुल सही है ना। और पहली वाली हमारी होती है याद रखना पेट्रोल इंजन की, किसकी, पेट्रोल इंजन, पेट्रोल इंजन की होती है पच्चीस से लेकर बत्तीस वाली, और डीजल इंजन की होती है याद रखेंगे आप कितनी, तो आंसर है बत्तीस से लेकर अड़तीस। ये फैक्ट वाले क्वेश्चन इनको याद रखें, ये वाला भी फैक्ट वाला है बट एग्जाम में बहुत ज़्यादा आता है, इसको अपन समझ लेते हैं। यहाँ पर ये पूछ रहा है टिल्ट एंगल है ना, the tilt angle of disc plough, disc plough के लिए टिल्ट एंगल कितना होता है बताएं। Tilt angle of disc plough generally है ना, जो डिस्क प्लाउ होता है, डिस्क हल का झुकाव कोण सामान्य तौर पर कितना होता है, बताएं क्या आंसर आएगा। टिल्ट है ना, angle of disc plough, disc plough का टिल्ट एंगल कितना होगा बताएं कमेंट सेक्शन में। तो उसका करेक्ट आंसर क्या है, तो आंसर है पंद्रह से लेकर पच्चीस डिग्री होता है ना ये वाला। और ये हमारा कौन सा होता है, डिस्क एंगल है ना, ये कौन सा होता है, डिस्क एंगल होता है ना, ये हमारा डिस्क एंगल होगा, ठीक है। देखो टिल्ट एंगल क्या होता है कि डिस्क जो है अपने वर्टिकल प्लेन के साथ, इनकी डेफिनेशन भी आपको याद रखना है, एक एक इंपॉर्टेंट पॉइंट। देखो आपसे ये है वर्टिकल प्लेन और ये होती है डिस्क है ना, तो डिस्क अपने वर्टिकल प्लेन के साथ जो एंगल बनाती है, ये वाला, ये वाला देख रहे हैं आप कि डिस्क अपने वर्टिकल प्लेन के साथ जो जितना कोण बनाती है वर्टिकल एंगल के, है ना, वर्टिकल याद रखना, वर्टिकल प्लेन के साथ जितना एंगल बनाती है तो इसे क्या बोलते हैं, इसे कहते हैं हम टिल्ट एंगल। और जिधर है ना, अगर ऐसा एग्जाम में आए कि डिस्क अपने प्लेन ऑफ डायरेक्शन जिधर चलती है तो यह है ट्रेवल ऑफ डायरेक्शन, ये जो है ट्रेवल ऑफ डायरेक्शन है ना, तो जिसके साथ जो ट्रेवल ऑफ डायरेक्शन के साथ जो कोण बनाती है ये वाला, ये वाला जो कोण बनाती है इसको बोलते हैं डिस्क एंगल। तो ये दोनों पॉइंट आपको याद रखना है, कैसे कि आपसे अगर ये पूछे एग्जाम में कि डिस्क जो है दोनों डिस्क की बनाएगी कि अगर वर्टिकल प्लेन के साथ कोई एंगल बनाती है वर्टिकल प्लेन के साथ तो उसको टिल्ट एंगल कहते हैं, ट्रेवल ऑफ डायरेक्शन के साथ बनाती है, किसके साथ, ट्रेवल ऑफ डायरेक्शन के साथ बनाती है तो उसको क्या बोलते हैं हम, डिस्क एंगल। ये दोनों याद रखना है ना कि ट्रेवल ऑफ डायरेक्शन के साथ जो एंगल बनता है उसको डिस्क कहते हैं, वर्टिकल प्लेन के साथ जो एंगल बनता है उसको टिल्ट कहते हैं। तो ये दोनों आपको याद रखना है, फैक्ट वाली बातें हैं, ठीक है। चलिए आवाज नहीं आ रही क्या? आवाज आ रही है ना? क्या आवाज आ रही है कि नहीं आ रही? आवाज आ रही होगी यार, आवाज आ रही है? राम सिंह जी, इनको आवाज नहीं आ रही। आवाज आ रही है क्या बाकी सभी स्टूडेंटों को? रितेश, नसीर, फुलेश्वर, ईशा, दीपशिखा, वर्षा, क्या आवाज़ आ रही है? बताएं एक बार कमेंट सेक्शन में, क्या आपको मेरी वॉइस आ रही है क्लियर? ओके, आ रही है ना? चलिए अगला प्रश्न आप बताएं। देखो अगला प्रश्न है कि विच प्लो एसेसरी, यहां पर पूछ रहे हैं कि विच प्लो एसेसरी है ना, आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है कि which plough accessory, which plough accessory is used to turn over a small ribbon like furrow slice directly in front of the main plough bottom. ठीक है, प्रश्न को ध्यान से पढ़ना है कि मुख्य हल की तली के ठीक सामने फरो स्लाइस जैसे एक छोटे रिबन को पलटने हेतु किस, है ना, किस हल सहायक का उपयोग करते हैं। Which plough accessory use to turn over a small ribbon like furrow, तो बताओ हम किसका यूज करेंगे? Directly in front of the, है ना, जो मेन प्लाउ बॉटम है उसके सामने हम किस, इनमें से किस प्लाउ एसेसरी का यूज करते हैं। ठीक है, देखो ये प्लाउ एसेसरी होती है ना, जैसे जॉइंटर होता है, ठीक है, जॉइंटर के बाद कल्टर होता है, गेज व्हील होता है, लैंड व्हील होता है, अलग अलग प्रकार की क्या होती है प्लाउ एसेसरी। इसमें से ये दो मोस्ट इंपोर्टेंट जॉइंटर और कल्टर, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर है जॉइंटर। जॉइंटर देखो इस प्रकार का होता है ना, जॉइंटर जो है इस प्रकार का होता है, ये देखें आप, ये है ना डिस्क प्लाउ आपको देख, ये अपना एमबी प्लाउ आपको दिख रहा होगा, हाँ या ना। तो यहाँ पर आगे ये दिख रहा है आपको, ये है जॉइंटर, देख रहे हैं आगे की तरफ जो लगाया जाता है, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये एक छोटा सा है ना, इस एमबी प्लो की तरह ही आपको एक छोटा सा जो है ये यहाँ पर आपको दिख रहा है, ये ये जॉइंटर ये है ना, ये आगे जो पहिया होता है यहाँ पर स्टील का, ये कल्टर है। तो याद रखें इसका करेक्ट आंसर है जॉइंटर, इसका करेक्ट आंसर क्या है, जॉइंटर है। तो ये दोनों आप याद रखना, कल्टर जॉइंटर क्या होते हैं, एग्जाम में इनसे प्रश्न पूछते हैं, ठीक है ना। ये क्या है, प्लो एसेसरी होती है। अगला प्रश्न बताइए, अगला प्रश्न है which chain is mainly use for during the casted, है ना, कैडेस्ट्रियल सर्वे। कैडेस्ट्रियल सर्वे के दौरान मुख्य रूप से किस चैन का उपयोग करते हैं, बताएं। कैडेस्ट्रियल सर्वे के दौरान हम मुख्य रूप से किस चैन का उपयोग करते हैं, कमेंट सेक्शन में आंसर बताइए। कैडेस्ट्रियल सर्वे, कैडेस्ट्रियल सर्वे के दौरान मुख्य रूप से हम किस चैन का उपयोग करते हैं, बताएं। कैडेस्ट्रियल सर्वे के दौरान हम मुख्य रूप से किस चैन का प्रयोग करते हैं, कैडेस्ट्रियल सर्वे के दौरान हम मुख्य रूप से हम किस चैन का प्रयोग करते हैं, बताइए।
किसका? रेवेन्यू, मैट्रिक, इंजीनियर और गुंटूर। तो इसका करेक्ट आंसर याद रखना, इसका करेक्ट आंसर है रेवेन्यू। जो मैंने कल एक टेस्ट डाला था उसमें गलती से आंसर है ना, अगर जिन लोगों ने टेस्ट अटेम्प्ट किया था तो गुंटूर चैन को मैंने बाद में करेक्ट कर दिया ना, रेवेन्यू चैन करेक्ट आंसर है। टेस्ट के अंदर गलती से गुंटूर चैन टिक हो रहा था, उसको मैंने करेक्ट कर दिया है, तो रेवेन्यू चैन इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है, याद रखना रेवेन्यू चैन। कैडिस्ट्रल सर्वे मतलब जैसे आपने देखा होगा, जो है आपने किसी ज़मीन का नक्शा देखा होगा, शहर में एक नक्शा देखा होगा ना, पूरा ज़मीन का नक्शा, एक एक चीज़ आपने सारी चीज़, वो है कैडिस्ट्रल सर्वे। तो कैडेस्ट्रल सर्वे हम किसका यूज करते हैं? रेवेन्यू चैन का उपयोग करते हैं, याद रखना, किसका? रेवेन्यू चैन का। अब देखो इस चैन के बारे में सारी जानकारी आपको याद रखनी है। ये चार प्रकार की चैन है, इनको आपको याद रखना है। जैसे हमारी पहली है रेवेन्यू चैन, तो भाई रेवेन्यू चैन की लंबाई कितनी है? तैंतीस फीट। रेवेन्यू चैन की लंबाई कितनी हो गई? तैंतीस फीट हो गई, ठीक है। लेंथ ऑफ वन रिंग, ठीक है, एक रिंग की लंबाई कितनी होती है? Two point zero six two feet, क्योंकि टोटल है ना रिंग कितनी होती है? सोलह। आपको याद रखना है रेवेन्यू चैन में टोटल है ना तैंतीस फीट की लंबाई है, ठीक है, कितनी है? सोलह चैन्स होती है, तो two point zero six two feet, ठीक है। यूज क्या होगा? Cadastral survey. Guntur chain sixty six feet है, तो है ना कितनी हंड्रेड लिंक्स होती है, हंड्रेड रिंग्स पाई जाती है, तो पॉइंट सिक्स सिक्स फीट की एक लिंक की लंबाई हो गई। तो यहाँ पर ये इसका एकड़ में अगर आपको मील या एकड़ में आपको मापना है, इसका बाद मीटर है ना, सॉरी मैट्रिक चेन जिसको हम कहते हैं ना, मैट्रिक चेन। तो मैट्रिक चेन जो होती है जनरली आपको बीस मीटर वाली, तो पॉइंट टू मीटर हो गई क्योंकि हंड्रेड लिंक्स पाई जाती हैं, ठीक है, किलोमीटर हेक्टर में। एक होती है इंजीनियर चेन सौ फीट की, है ना, हन-, एक, एक जो रिंग की लंबाई होती है वन फीट, क्योंकि सौ लिंक होती है। तो आपको पहले लिंक याद करना है ना। रेवेन्यू चेन टोटल रिंग की संख्या सिक्स, सोलह, गुंटूर हंड्रेड, ठीक है, मीटर सौ, और यहाँ पर इंजीनियर में हंड्रेड, ठीक है। तो आपको सारी चीज़ें याद रखनी है, क्लियर। ये सारी चेन्स के बारे में, क्योंकि एग्जाम में एक प्रश्न जरूर आएगा चेन के बारे में। क्या नाम बेटा, मैं चार सरकारी नौकरी छोड़ा हूँ, हम परेशान होके नहीं बना, मैं अपनी इच्छा से टीचर बना हूँ, तेरे जैसे भटका हुआ नागरिक नहीं हूँ मैं। क्या नाम है इसका? सोशल इफेक्ट। मैं सरकारी नौकरी छोड़ के आया हूँ सेंट्रल गवर्नमेंट की, अपना देख ले, नौकरी कर ले, काय को परेशान हो रहा है। क्या नाम है? सोशल इफेक्ट, है ना। अपना भाई पढ़ाई कर ले, मैं सरकारी नौकरी छोड़ के आया है, ठीक है। चलिए पढ़ें अपन। Dead furrow is made by, dead furrow है ना, डेड फरो जो है किसके द्वारा बनाया जाता है?
Dead furrow is made by, बताओ डेड फरो किसके द्वारा बनाया जाता है? रोटरी प्लो है, वन वे एमबी प्लो है, डिस्क हैरो है, टू वे एमबी प्लो है। बताएँ डिस्क है ना, डेड फरो किसके द्वारा बनाया जाता है? बताइए डेड फरो किसके द्वारा बनाया जाता है? Dead furrow is made by, dead furrow किसके द्वारा बनाया जाता है? Rotary plough, one way MB plough, disc harrow और टू वे एमबी प्लो। क्या आंसर आएगा कि डेड फरो किसके द्वारा बनाया जाता है? डेड फरो जो होता है किसके द्वारा बनाया जाता है? ये rotary plough, one way MB plough, disc harrow और टू वे एमबी प्लो किसके द्वारा बनाया जाता है? ठीक है, डेड फरो, देखो डेड फरो होती क्या है, ध्यान से सुनना। डेड फरो, ठीक, देखो डेड फरो क्या है कि जब अपन ट्रैक्टर को चलाएँगे, अपन ट्रैक्टर को ऐसे, तो देख ध्यान से सुनना, जब हम ट्रैक्टर को ऐसे चलाएँगे तो डिस्क प्लाव को, अब तो वन वे वाला डिस्क प्लाव तो मिट्टी को इधर पलटेगा, हाँ या ना, मिट्टी को इधर पलटते जाएगा, तो याद रखना मिट्टी को इधर पलटेगा, तो ये वाली जो फरो है ये हमेशा खाली रहेगी, इसमें मिट्टी नहीं पड़ी रहेगी। अपन ने ट्रैक्टर यहाँ से स्टार्ट किया, ठीक है, ट्रैक्टर यहाँ से स्टार्ट किया और वन वे एमबी प्लो, इसका आंसर है वन वे वाला। जब है ना मिट्टी इधर पलटती जाएगी इस तरफ, तो ये वाली जो फरो बनेगी ये खाली रहेगी, इसमें मिट्टी नहीं रहेगी, ठीक है। ये वाली जो है याद रखना क्या रहेगी, खाली, ठीक है ना। जब हमने वन वी एम प्लस जो मिट्टी को एक ही डायरेक्शन में, तो हमने यहाँ से ट्रैक्टर स्टार्ट किया, ठीक है, जब ट्रैक्टर स्टार्ट किया तो यहाँ से जो फरो बनेगी तो मिट्टी को अंदर की तरफ फेंकते जाएगा, मिट्टी को अंदर की तरफ फेंकते जाएगा, तो ये वाली जो फरो है ये वाली, ये हमेशा खाली रहेगी, इसमें मिट्टी नहीं पड़ी रहेगी। तो जो खाली रहती है वो है डेड फरो। जब ट्रैक्टर इधर से पलट के आएगा, इधर से तरफ से है ना मुड़ के, तो मिट्टी को इस तरफ डालेगा, तो यहाँ वाली भी खाली रहेगी। तो जो खाली जिसमें मिट्टी नहीं रह जाती, तो मतलब मिट्टी से वापस भरती नहीं है, उसे अपन कहते हैं। इसलिए आंसर क्या आएगा, वन वे एमबी प्लो। चलिए आगे बढ़े। Regeneration of plants from isolated meristematic cell is known as, clear. चलिए Regeneration of plant from isolated meristematic cell is known है। पादपों में विभज्योतक कोशिका को पृथक करके पुनर्जनन, है ना, तो इसे एम्ब्रोजेनेसिस, माइक्रोप्रोपोगेशन, जीन क्लोनिंग या ऑर्गेनोजेनेसिस क्या बोलेंगे, क्या बोलेंगे बताओ। Regeneration of plant from isolated meristematic cell, isolated meristematic cell के द्वारा प्लांट को रीजनरेशन करना, क्या एम्ब्रोजेनेसिस, माइक्रोप्रोपोगेशन, जीन क्लोनिंग या ऑर्गेनो, तो इसे हम बोलेंगे माइक्रोप्रोपोगेशन। उसे क्या बोलेंगे, माइक्रोप्रोपोगेशन कहते हैं। इसे क्या बोलते हैं, माइक्रोप्रोपोगेशन कहते हैं। क्लियर। इसे क्या बोलते हैं हम, इसे माइक्रोप्रोपोगेशन कहते हैं। ठीक है, क्या बोलते हैं, माइक्रो, है ना, मेरिस्टेमेटिक द्वारा, है ना, अधिक संख्या में जो हम रीजनरेशन करके प्लांट बनाते हैं उसका माइक्रो प्रोपोगेशन। टिश्यू कल्चर वाली टेक्निक में माइक्रो प्रोपोगेशन टर्म यूज करते हैं कि नहीं, कि भाई मेरिस्टेमेटिक कल्चर के द्वारा बड़ी संख्या में रीजनरेशन करके प्लांट बनाना, उसे हम माइक्रो प्रोपोगेशन कहते हैं, बिल्कुल ठीक है ना, ओके। अगला, gene for gene hypothesis was given by, ये सरल प्रश्न है, ठीक है। जीन फॉर जीन हाइपोथेसिस जो है कंसेप्ट किसने दिया बताएँ। जीन फॉर जीन हाइपोथेसिस जो कंसेप्ट है वो गलत जगह आके कमेंट कर रहा है, गलत यूट्यूब पे चैनल पे आके, उसको ऐसा लगता हो कि सभी यूट्यूब एग्रीकल्चर वाले टीचर ऐसे हैं कि जिनकी नौकरी नहीं लगी। क्या कुछ कुछ क्या मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं होते, समस्या क्या है, बेरोजगारी इतनी ज़्यादा है। क्यों जयकिशन, तो उनको थोड़ा इलाज की ज़रूरत रहती है। Gene for gene hypothesis was given by J E Vanderplank है, हैंसन स्मिथ है, एच एच फ्लोर इसका करेक्ट आंसर है ना। एच एच फ्लोर क्या है, इसका करेक्ट आंसर है। एच एच फ्लोर क्या है, करेक्ट आंसर है, है ना। एच एच फोर ये करेक्ट आंसर है। किसने दिया एच फोर में, कौन सी डिजीज, तो लिनसीड रस्ट। ये प्रश्न तो मैं आपको कई बार भी पढ़ा चुका हूँ, लिनसीड रस्ट पर वर्क किया था इन्होंने, ठीक है ना, जो कि किससे होती है, मेलाम स्पोरा लिनी के द्वारा, ठीक है, मेलाम स्पोरा लिनी के द्वारा। चलिए अब इसमें बैंडर प्लांक है ना, ये भी इंपॉर्टेंट साइंटिस्ट है, जेई बैंडर प्लांक है, ये भी महत्वपूर्ण वैज्ञानिक है। तो बताओ कमेंट सेक्शन में, इन्होंने बैंडर प्लांक के द्वारा जो वर्टिकल एंड हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस है कि नहीं, vertical and horizontal resistance concept याद रखना, vertical and horizontal resistance concept है, ठीक है, vertical and horizontal resistance concept इनके द्वारा दिया गया है, ठीक है ना। पी एम आई के लिए ये तो फादर ऑफ माइकोलॉजी है, माइकोलॉजी के फादर हैं, ठीक है, किसके, माइकोलॉजी के फादर हैं।
चलिए अगला, the fungi include in order Peronosporales. बताओ कौन सी फंजाई परनोस्पेरल्स ऑर्डर के अंतर्गत आती है? Causes the disease is known as, कौन सी फंजाई जो है, है ना, विच फंजाई, बताओ आपसे पूछ रहे हैं कि कौन सी फंजाई परनोस्पेरल्स ऑर्डर के अंतर्गत आती है, कौन सी फंजाई जो है परनोस्पेरल्स ऑर्डर को बिलोंग करती है। स्मट है, पाउडर मिल्ड्यू है, डाउनी मिल्ड्यू है, रस्ट है। बताइए इनमें से कौन सी फंजाई जो है परनोस्पेरल्स नाम के ऑर्डर जो है इसको बिलोंग करती है, बताओ, बताएँ कौन सी फंगस है जो ऑर्डर परनोस्पेरल्स को बिलोंग करती है। स्मट है, पाउडर मिल्ड्यू है, डाउनी मिल्ड्यू है, रस्ट है, कौन सी? बिल्कुल डाउनी मिल्ड्यू है, तो इसका नाम ही होता है, है ना, परनोस्पोरस, आपने कई जगह पढ़ा भी होगा डाउनी मिल्ड्यू, बिल्कुल है ना। डाउनी मिल्ड्यू का ऑर्डर क्या हो गया हमारा, ठीक है ना। पाउडर मिल्ड्यू का क्या होता है, जैसे इरिसीपी पढ़ते कि नहीं अपन, इरिसेफियल्स, इसका हो गया इरिसीफियल्स, है ना, याद रखना इरिसीफियल्स, ठीक है। और स्मट का जैसे अस्टिलागो होता है कि नहीं, तो अस्टी लेजिनेल्स, ठीक है, अस्टिलेजिनेल्स हो गया। इसके बाद हमारा रस्ट का क्या हो गया, रस्ट का तो यूरोडिया बनता है, यूरोडी, यूरोडिनल्स हो गया इसका, ठीक है ना। और अपने सारे हो गए, ये सारे के आप याद रखें ना। स्मट का क्या होता है, स्मट का देखो बहुत याद, बहुत सिंपल है याद रखने का तरीका। आपको मालूम है कि स्मट बीमारी जनरली किससे होती है, अस्टिलागो से। स्मट बीमारी किससे होती है, अस्टिलागो से, ठीक है। तो अस्टिलागो देखो जितने भी ऑर्डर हैं इन ऑर्डर के पीछे हमेशा एल्स शब्द जोड़ा जाता है और कुछ भी नहीं है। सफिक्स जो पीछे एल्स शब्द हमेशा जोड़ा जाएगा, क्या जोड़ा जाएगा, एल्स शब्द हमेशा जोड़ा जाता है, ठीक है। तो देखो आपको पता है यूरोडास्पोर किस में, रस्ट में बनते हैं, पाउडर मिल्ड्यू इरिसीफी से होती है, तो बहुत सरल है, जो कोजल ऑर्गन है उनसे ही आधारित है। अगला बताएँ, red hairy caterpillar is control by, red hairy caterpillar is control by, red hairy Amsacta mori होते कि नहीं, ठीक है ना। चलिए तो रेड हैरी कैटरपिलर का कंट्रोल कैसे करते हैं, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। रेड हैरी कैटरपिलर को हम कैसे नियंत्रित करते हैं बताएँ, रेड हैरी कैटरपिलर को कैसे नियंत्रित किया जाता है, खेत के चारों ओर खाई खोदकर, ठीक है ना, बर्निंग ऑफ लार्वी, लटों को जलाकर, फंदा फसलें हैं ना, ट्रैप, ट्रैप क्रॉप उगाकर, प्रपंच फसलें जिन्हें हम कहते हैं, खेत की जुताई करके। क्या आंसर आएगा बताइए, क्या आंसर आएगा?
कैसे कंट्रोल करेंगे? तो यहाँ खेत के चारों ओर खाई खोद कर, ये वाला इंपॉर्टेंट आंसर आएगा ना ज़्यादा, ट्रेंच है ना, ट्रेंच अराउंड द फील्ड, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न याद रखना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि अपने को खेत के चारों ओर क्या करना है, एक नाली खोदना है, गड्ढा खोदना है, ठीक है ना। ये अपना खेत है, ठीक है, याद रखना ये अपना खेत हो गया, ठीक है। इस खेत के चारों ओर, इस खेत के चारों ओर क्या करना है, ऐसे आपको ट्रेंच मतलब नाली खोद देना है, उसमें टू परसेंट मिथाइल पैराथियोन डालना है, ठीक है। पानी भर देना है इसमें टू परसेंट, आप ये मिथाइल पैराथियोन भी डाल सकते हैं, क्या मिथाइल पैराथियोन। अब ये मिथाइल पैराथियोन डाल सकते हैं ना, मिथाइल पैराथियोन इसमें टू परसेंट मिथाइल पैराथियोन, तो इससे क्या होगा, ठीक है। तो जब है ना इसका जो लार्वा है, ठीक है, इसका जो लार्वा होगा जब एक खेत से दूसरे खेत में जाएगा तो पानी में डूब के मर जाएगा। एक खेत से पैदल चल के जब दूसरे में जाएगा तो क्या होगा, ये मर जाएगा। इसलिए याद रखना आपको है ना, मिथाइल परसेंट इसमें पानी भर देते हैं, टू परसेंट मिथाइल पैराथियोन भी डाल देते हैं। ये है ना, ये रेड हैरी कैटरपिलर क्या है, एक प्रकार का पॉलीफेगस पेस्ट है, खतरनाक है, है ना। अगला प्रश्न है, appropriate breeding method for transferring a disease resistant wood from wild source to establish variety. जंगली दाता स्रोत से एक स्थापित किस्म रोग प्रतिरोधक क्षमता स्थानांतरित करने के लिए उपयुक्त प्रजनन विधि है। क्या आंसर है कि वाइल्ड प्लांट से एक जो कल्टीवेटेड वैरायटी है, वाइल्ड प्लांट से कल्टीवेटेड वैरायटी है, ये पॉलीफेगस है, जैकेसन एक पॉलीफेगस पेस्ट है, ये ऑल खरीफ क्रॉप्स को अफेक्ट करता है। एक पॉलीफेगस पेस्ट होने से अधिकतर खरीफ क्रॉप को सबको अफेक्ट करेगा, सबको, खरीफ की फसलों को। तो हाँ देखो अप्रोप्रिएट ब्रीडिंग मेथड जिससे अपन है ना याद रखना जंगली प्लांट से डिजीज रेजिस्टेंट की जीन को, जंगली प्लांट से डिजीज रेजिस्टेंट जीन को किसी कल्टीवेटेड में ट्रांसफर करते हैं ना, कल्टीवेटेड में ट्रांसफर करते हैं, तो बैक क्रॉस मेथड, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा याद रखना। डिजीज रेजिस्टेंट की जीन को किसी भी वाइल्ड प्लांट से कल्टीवेटेड में ट्रांसफर करने के लिए हम क्या करेंगे, तो याद रखना बैक क्रॉस का उपयोग करते हैं। किसका? बैक क्रॉस का। किसका उपयोग करते हैं? बैक क्रॉस मेथड का यूज करते हैं। क्लियर ना? अब देखो ये जो प्योर लाइन मेथड याद रखना है सेल्फ पोलिनेटेड का एक इंप्रूवमेंट का मेथड है, ठीक है ना। ये सेल्फ में ज़्यादा यूज होता है, सेल्फ पोलिनेटेड, ठीक है ना, सेल्फ पोलिनेटेड में ज़्यादा यूज होता है। ये भी सेल्फ पोलिनेटेड का इंप्रूवमेंट है ना। ये सारे मेथड जो है सेल्फ पोलिनेटेड में ज़्यादा यूज होता है और ये, ये भी सेल्फ में ज़्यादा है। ये तीनों जो मेथड है मैंने आपको बताया, ये सेल्फ पोलिनेटेड क्रॉप के इंप्रूवमेंट के मेथड है ना। सेल्फ प्योर लाइन भी सेल्फ में ज़्यादा यूज होता है, पेडिग्री भी सेल्फ में ज़्यादा यूज होता है, और ये जो मेथड है बल्क ब्रीडिंग मेथड, ये भी सेल्फ में ज़्यादा यूज होता है। The germination in which cotyledons, cotyledons of seed remains in the soil. अंकुरण के किस प्रकार में बीज के जो कोटिलेडन्स भूमि के अंदर रह जाते हैं, बताइए।
आपके बताना है अंकुरण के किस प्रकार में, है ना, the germination in which the cotyledons of seeds remains in the soil. अंकुरण के किस प्रकार में जो है ना कोटिलेडन जमीन के नीचे रह जाते हैं। बताओ जर्मिनेशन के किस प्रकार में कोटिलेडन जमीन के नीचे रह जाते हैं, तो हाइपोजियल, यस हाइपोजियल जर्मिनेशन। और एपीजियल में क्या होता है, ऊपर, है ना, अबाउ द सोइल, यहाँ पर अबाउ द सोइल, यहाँ पर क्या होता है सोइल के ऊपर रह जाते हैं, यहाँ सोइल के नीचे रह जाते हैं। जनरली हम ऐसा देखते हैं कि खरीफ की जो क्रॉप्स होती हैं, खरीफ क्रॉप्स में, है ना, खरीफ पल्सेस के अंदर या खरीफ जो है उनमें एपीजियल होता है, और रबी सीजन की जो पल्सेस के अंदर आपको जनरली हाइपोजियल देखने को मिलेगा, ठीक है ना। चलिए अगला प्रश्न का आंसर बताएं। Among the following which one is the not monocotyledon fruits, इनमें से कौन सा मोनोकोट फ्रूट नहीं है, इनमें से कौन सा मोनोकोट फ्रूट नहीं है। Among the following which is one not monocotyledon fruit, निम्न में से कौन सा फल एक बीजपत्री नहीं है, बताइए क्या आंसर होगा। इनमें से आपसे पूछ रहा कौन सा मोनोकोटिलेडन नहीं है, क्या कोकोनट है, custard apple, date palm, pineapple, चारों में से कौन सा एक बीजपत्री नहीं है, चारों में से कौन सा मोनोकोट नहीं है, बताएं कमेंट सेक्शन में क्या आंसर आएगा। चारों में से कौन सा मोनोकोट नहीं है, क्या coconut, custard apple, date palm, pineapple, तो कस्टर्ड एप्पल है ना, सीताफल शरीफा जिसे हम कहते हैं। ये देखो ये मोनोकोट है, ये मोनोकोट है, ये मोनोकोट है। कस्टर्ड एप्पल जो एपोसाइनेसी है ना, एनोनेसी फैमिली, सॉरी एनोनेसी फैमिली के अंदर आता है कि नहीं कस्टर्ड एप्पल, तो कस्टर्ड एप्पल एक डाइकोट है। बाकी सब है ना, ये अपना मोनो बनाना आता है, बनाना, ये बनाना भी याद रखना मोनोकोट है। बनाना वाली फैमिली है, म्यूजेसी फैमिली है, पाइनएप्पल की फैमिली ब्रोमलेसी है, कोकोनट की फैमिली एरिकेसी, पामेसी परिवार जो होता है कि नहीं, वो सब मोनोकोट है। कस्टर्ड एप्पल जो है ये डाइकोट है। अगला प्रश्न बताएं, dry seeds when placed in water swell up due to, सूखे बीज को पानी में भिगोने से फूल जाने का कारण क्या है। सूखे बीज को पानी में रख देते हैं तो वो फूल जाता है, उसका क्या कारण है? सूखे बीज को पानी में रखने से फूल जाते हैं, क्या कारण है बताएं। Dry seeds when placed in water swell up is due to, सूखे बीज को पानी में भिगोने पर फूलने का कारण एब्जॉर्प्शन, डिफ्यूजन, इम्बाइबिशन और एड्जॉर्प्शन, क्या कारण है? आपने देखा होगा कि नहीं, सूखे बीज को अपन डाल लेते तो पानी को सोख के वो फूल जाता है, आपने देखा होगा। यस, उसके पीछे क्या कारण है? इम्बाइबिशन। हमेशा याद रखना इम्बाइबिशन जो होता है ना, इम्बाइबिशन के कारण, बिल्कुल, है ना। किसके कारण? तो आंसर है इम्बाइबिशन, अंत है चूषण जिसको अपन कहते हैं ना, अंत है चूषण, ठीक है ना। ड्राई सरफेस के द्वारा वाटर की, है ना, आउटर सरफेस और वाटर के एड्जॉर्प्शन को हम क्या बोलते हैं? इम्बाइबिशन। तो इम्बाइबिशन की प्रोसेस के कारण ऐसा होता है, ठीक। चलिए अगला है bulletins, leaflet, circular letter, poster, fair, exhibition, radio, television are the media. किस प्रकार के हैं? बुलेटिन, पत्र, परिचय पत्र, पोस्टर, मेले, प्रदर्शनी, रेडियो, टेलीविजन किस प्रकार के हैं? ऑस्मोसिस नहीं होगा भाई, इम्बाइबिशन सही आंसर होगा। मनोरंजन इम्बाइबिशन होगा, ऑस्मोसिस नहीं होगा, ठीक है। Bulletin, leaflet, circular letter, poster, fair, ex, है ना, ये सभी क्या है? मास मीडिया है सभी के सभी। यस, जनसंचार के सारे के सारे मास मीडिया हैं, बिल्कुल। ये सारे याद रखना, सब मास मीडिया के अंदर bulletin, leaflet, circular letter, poster, fair, ये सब mass media, mass communication method में आते हैं। अगला एक एंटोमोलॉजी के इंपॉर्टेंट प्रश्न है, अल्टरनेटिंग वेटिंग और drying of paddy fields is done for the management of. किसके प्रबंधन के लिए धान के खेतों को, किसके प्रबंधन के लिए धान के खेतों को बारी-बारी से गीला करते हैं और बारी-बारी से सुखाते हैं? किसके प्रबंधन के लिए धान के खेतों को अपन बार-बार गीला करते सुखाते हैं? अल्टरनेटिंग वेटिंग एंड ड्राइंग, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है। किसके नियंत्रण के लिए बताओ? Alternating wetting and drying of paddy field is done for the management of, किसके प्रबंधन के लिए धान के खेतों को बारी-बारी से गीला और सुखाते हैं? क्या आंसर होगा? क्या येलो स्टेम बोरर होगा, ब्राउन प्लांट होपर होगा, राइस लीफ फोल्डर होगा या राइस केस वॉर्म होगा? बताइए क्या आंसर होगा? तो इसका correct answer brown plant hopper को कंट्रोल, याद रखना, ठीक है। नीला पर्वता लोगेंस, ब्राउन प्लांट होपर जो है किसको? ब्राउन प्लांट होपर को कंट्रोल करने के लिए हम ऐसा करते हैं। अल्टर, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आया हुआ पेपर में। ब्राउन प्लांट होपर को कंट्रोल करने के लिए क्या करते हैं? अल्टरनेटिंग ड्राइंग एंड वेटिंग हम फील्ड को करते हैं। नीला पर्वतोलोगेंस होता है कि नहीं? नीला पर्वतोलोगेंस, ठीक है। किस डिजीज का वेक्टर होता है ये भी कमेंट सेक्शन बता दें, किस डिजीज का वेक्टर होता है। हम अगली क्लासेस में ये भी करेंगे, कुछ वन लाइनर क्वेश्चंस लेके आएँगे, आपको डायरेक्ट आंसर बताना रहेगी, ठीक है। अपन कुछ ऐसा चालू करेंगे कि क्या है ना, वन लाइनर क्वेश्चन भी रखेंगे कि आपको कितना याद रहता है। उस ऑप्शन के अकॉर्डिंग तो आप लगा ही देते हैं, वन लाइनर भी क्वेश्चन कुछ रखेंगे, ठीक है। जो है वन लाइन वाले वन लाइनर क्वेश्चन भी अपन रखेंगे।